आगे बढ़ते हैं, यूपी के Prayagraj के संगम तट पर बड़े हनुमान मंदिर कॉरिडोर के निर्माण का रास्ता साफ हो गया। बताया गया कि सेना ने Prayagraj विकास प्राधिकरण को कॉरिडोर बनाने की अनुमति दे दी है।
Prayagraj में जल्द ही कॉरिडोर बनने का काम शुरू हो जाएगा। जानकारी के मुताबिक इस महीने की 30 तारीख को पूजा के बाद कॉरिडोर बनाने का काम शुरू किया जाएगा। महंत बलबीर गिरी निर्माण कार्य शुरू होने से पहले पूजा करेंगे। लेटे हनुमान मंदिर कॉरिडोर बनाने में करीब उनतालीस करोड़ रुपए की लागत आएगी। इस कॉरिडोर में 10 प्रवेश द्वार और निकास द्वार होंगे। इसके साथ ही यहाँ बड़े इलाके में ग्रीनरी विकास की जाएगी। यहाँ टॉयलेट और सेल्फी पॉइंट भी बनाया जाएगा। बड़े हनुमान मंदिर कॉरिडोर बनने से Prayagraj आने वाले श्रद्धालु सभी मंदिरों में आराम से दर्शन कर सकेंगे। इसके लिए उन्हें ज्यादा भटकना नहीं पड़ेगा। इस Hanuman Corridor में करीब 40 दुकानें शामिल की जाएंगी, जहां पूजा सामग्री और प्रसाद वितरण के लिए सामान मिलेगा। ये दुकानें Hanuman Corridor के बाउंड्री पर ही होंगी। जानकारी के मुताबिक अगले साल लगने वाले महाकुंभ से पहले कॉरिडोर निर्माण का कार्य पूरा करने का लक्ष्य है।